Hey everyone, welcome to Unacademy and I hope you are doing absolutely awesome. उम्मीद करता हूं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं हूं आपका दोस्त, आपका एजुकेटर Aman Sharma. आप लोग मुझसे हर एक प्लेटफॉर्म पे एक ही सवाल पूछते रहते हो कि सर ये current affairs को पढ़ा कैसे जाए आपके UPSC Civil Services Examination के लिए। मैं आज आप लोगों को शॉर्ट शॉर्ट पांच ऐसे प्रिंसिपल्स बताऊंगा जिससे आप लोग अपने current affairs की तैयारी को और भी ज़्यादा आसान बना सकते हो। यहाँ पर मैं आप लोगों के साथ रिसोर्सेज भी कवर करने वाला हूँ कि current affairs के अंदर आपको कौन-कौन से रिसोर्सेज का इस्तेमाल करना है। जो लोग आज मुझे पहली बार मिल रहे हैं, guys I am the educator Unacademy plus platform, जो कि आप लोगों के लिए डेली current affairs शो लेकर आता है Unacademy के प्लस मॉडल पे। आप लोग मुझे Unacademy के प्लस मॉडल पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। To join me Unacademy plus, do not forget to have Unacademy plus subscription, और Unacademy के प्लस सब्सक्रिप्शन में डिस्काउंट पाने के लिए इस रेफरल कोड का इस्तेमाल करना भी बिल्कुल मत भूलना। बिना किसी देरी के पांच प्रिंसिपल में से पहला प्रिंसिपल की तरफ आगे बढ़ते हैं। गाइस, पहला प्रिंसिपल क्या है? पहला प्रिंसिपल होता है आपके रिसोर्सेज। पढ़ाई करोगे तो किन किन रिसोर्सेज का इस्तेमाल करना है, कौन कौन से न्यूज़पेपर का इस्तेमाल करना है, कौन कौन सी मैगजीन्स का इस्तेमाल करना है। और इसके अंदर सबसे खास बात होती है लिमिटेशन। आप लोग क्या करते हो, आप लोग इतनी सारी किताबें इकट्ठी कर लेते हो कि आप उन किताबों के समुंदर में खो जाते हो। आपको समझ में नहीं आता कि किस पर्टिकुलर किताब में से क्या-क्या चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट है, और वहीं पे ही आप क्या करते हो, आप अपना टाइम वेस्ट करना चालू कर देते हो, क्योंकि यहां पर आप लोग हार्ड वर्क जरूर करोगे बट स्मार्ट वर्क नहीं कर पाओगे। तो इंपॉर्टेंट है अपने सोर्सेस को लिमिट करना। नाउ फेवरेट सोर्सेस क्या हैं आप लोगों के? फेवरेट सोर्सेज हैं आप लोगों के न्यूज़पेपर्स। तो न्यूज़पेपर के अंदर आप लोग दो न्यूज़पेपर का इस्तेमाल करो। पहला न्यूज़पेपर होगा आपके लिए द हिंदू। अब जब भी आप लोग कोई चीज पढ़ने आगे बढ़ रहे हो, जैसे current अफेयर आप लोग पढ़ने आगे बढ़ रहे हो, तो एक पहली प्री रिक्विजिट चीज जो आप लोगों को पता होनी ही चाहिए वो है आपका सिलेबस। अब आप लोग कोई न्यूज़ पढ़ रहे हो और आपको यही नहीं पता कि सिलेबस में क्या-क्या चीजें कवर करना है, तो न्यूज़ को कैसे पढ़ना है वो भी आपके बिल्कुल ब्रेन के अंदर एंटर नहीं करेगा। तो पहली चीज आपको कवर करना है द हिंदू। अब जब आप लोग एक न्यूज़पेपर कवर कर रहे हो तो दूसरा न्यूज़पेपर पूरा कवर करने की आपको जरूरत नहीं है। दूसरे न्यूज़पेपर का जो Indian Express है उसका आप लोग जो एक्सप्लेन्ड सेक्शन होता है, जो एक्सप्लेन्ड सेक्शन होता है, आप उसका इस्तेमाल करोगे। बहुत बेहतरीन तरीके से Indian Express ने एक्सप्लेन्ड सेक्शन निकाला है, जहां पर वो तीन या चार ऐसे टॉपिक उठाते हैं और उनको क्वेश्चन वाइज एक्सप्लेन करते हैं। ठीक है, तो यहां पर आप लोग द हिंदू करो, फिर Indian Express का एक्सप्लेन वाला सेक्शन कवर करो। इसके साथ साथ कोई भी एक मंथली कंपाइलेशन, ये कंपाइलेशन का आप इस्तेमाल कैसे करोगे? इस कंपाइलेशन के अंदर आप ये देखोगे कि आपने जो डेली बेसिस पे चीजें करी हैं, उसमें से कोई चीज आपकी रह तो नहीं गई। तो ये एक बफर की तरीके से काम करता है। तो ये तीनों एक साथ इंटरलिंक्ड है। इसके साथ साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज वो है press information bureau. Government of India की इंफॉर्मेशन वेबसाइट है जहां पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया डेली निकालती है कि आज क्या-क्या बड़े-बड़े डिसीजंस लिए गए, क्या-क्या सरकार क्या-क्या काम कर रही है, कौन सा मंत्री कहां पे विजिट करने गया है, या कोई बाहर का कोई डिग्नेटरी हमारे देश के अंदर आया है। तो उन सब चीजों के लिए PIB one of the most important resources हो जाता है। इसके साथ साथ गवर्नमेंट दो इंपॉर्टेंट मैगजीन निकालती है आप लोगों के लिए। यहाँ पे डेली बेसिस पे मैं बात कर रहा हूँ, डेली बेसिस पे एक योजना निकलती है, कुरुक्षेत्र निकलती है, मंथली निकलती है। अब योजना और कुरुक्षेत्र आपके मेंस के अंदर बहुत ज्यादा काम आती हैं। ओके, मेंस एग्जामिनेशन में योजना और कुरुक्षेत्र सुपरबली इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, बिकॉज हर महीने एक टॉपिक को पकड़ा जाता है और उसके ऊपर एक ब्रॉड एक्सप्लेनेशन होता है आप लोगों के लिए। कुछ बॉक्सेस भी होते हैं आपके योजना और कुरुक्षेत्र के अंदर, जो बॉक्सेस आपके मेंस और प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन दोनों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इसके साथ साथ आप लोग on a daily basis as a fun and as a discussion भी आप लोग ऑल इंडिया रेडियो सुन सकते हो, या राज्यसभा टेलीविजन की यहाँ पर जो डिस्कशन सीरीज होती है उनको आप लोग सुन सकते हो, जो आपके लिए यूट्यूब में फ्रीली अवेलेबल है। Last but not the least, अगर आप लोग कोई भी रिसोर्सेज कवर कर रहे हो और अगर आपको उन रिसोर्सेज को और भी ज्यादा एनहेंस करना है, सो डू नॉट फॉरगेट कि आप लोग इंटरनेट का इस्तेमाल करो। अब आपके पास इंटरनेट की पावर है, आपके पास इंटरनेट की सुविधा है, आपके मोबाइल फोन में, आपके लैपटॉप में, आपके टैबलेट्स में, आजकल तो टीवी भी स्मार्ट टीवी हो गए हैं, उन सबका इस्तेमाल करो। इंटरनेट से चीजों को और भी ज्यादा डीप में जाने की कोशिश करो। डीप में का मतलब ये नहीं है कि आप लोग करने पहुंच गए भाई पीएचडी, पीएचडी नहीं करनी है, करना है हमें static study but with a focused manner. जितनी चीजें अपने लिए इंपॉर्टेंट है उतना इससे काम हो जाएगा, इनसे बाहर कोई भी क्वेश्चन आपको देखने को नहीं मिलेगा, ये मैं पर्सनली आपको गारंटी दे सकता हूं। इसके साथ साथ गाइस दूसरे प्रिंसिपल की तरफ आगे बढ़ते हैं, अपना टाइम लिमिट करो, लिमिट योर टाइम. कि मान लो आप लोग द हिंदू और Indian Express का एक्सप्लेन पेज पढ़ रहे हो, शुरू में थोड़ा टाइम लगता है जब आप लोग इनिशियली स्टार्ट करते हो, मान लो दो ढाई घंटे लगते हैं, बट उसको इस लेवल पे लेकर आओ कि आप लोग विद इन 40-50 मिनट्स इन सब चीजों को कवर कर सको। ये मैं विदाउट नोट मेकिंग बता रहा हूं कि आप ये सोचो कि सर कह रहे हैं कि 40-50 मिनट में नोट मेकिंग भी करनी है, ऐसा नहीं है। 40-50 मिनट में आप लोग ये वाला जो सेक्शन है इसकी रीडिंग पूरी कर पाओ, ठीक है। नोट मेकिंग में आप लोग क्या करोगे, आप इसके साथ साथ आप इंटरनेट का भी इस्तेमाल करोगे। फिर यहां पर जब आप लोग PIB की बात करते हो तो PIB में ज्यादा देर नहीं लगती है, इसके अंदर अराउंड 15 मिनट्स आप लोगों को लगेंगे। मंथली कंपाइलेशन अगर आप कोई लेते हो तो ऑल्दो आप एक साथ पूरा नहीं कवर कर पाओगे, बट दो या तीन दिन में इसको पूरा करने की कोशिश करना। अगर आप लोग एक एक दो दो घंटे भी डेली दोगे इन अ फोकस्ड मैनर तो पूरा होने के बिल्कुल चांसेस हो जाते हैं। योजना और Kurukshetra magazine, ये मैगजीन ऑटोमेटिकली टाइम लेती है डिपेंडिंग कि इशू कैसा है, स्पेशल इशू है या नॉर्मल इशू है, बट फिर भी ये जो दोनों मैगजीन है ये अराउंड फोर टू फाइव आवर्स में आप लोग पूरा कर सकते हो। तो अपने टाइम की एक लिमिट बांधो, टाइम की लिमिट बांधोगे तो क्या होगा, आप लोग अच्छी तरीके से टाइम मैनेजमेंट कर पाओगे और विदाउट टाइम मैनेजमेंट कोई भी चीज हासिल नहीं होती है। इसके साथ साथ तीसरे प्रिंसिपल की तरफ आगे बढ़ता हूं। गाइज आप लोग फोकस करो इशू पे, न्यूज पे फोकस मत करो। फोकस किस पे करना है? इशू पे फोकस करना है, न्यूज पे नहीं करना है। ऑल्दो न्यूज से आप लोग फैक्ट्स निकालो, फिगर्स निकालो, बट मेन चीज ये है उस इशू और इशू का कॉन्सेप्ट। कि अगर मान लो कोई पॉलिटी का इशू है, गवर्नेंस का इशू है, you know that is related with your GS paper number two, तो उस इशू को बिल्कुल लिंक करो अपने सिलेबस के साथ और फिर आगे बढ़ो। जानने की कोशिश करो कि किसी भी चीज का रीजन क्या है। कोई भी अगर न्यूज पढ़ रहे हो, जानने की कोशिश करो कि उसके लिए आपको क्या बैकग्राउंड नॉलेज की जरूरत है। इसीलिए पीछे रिसोर्सेज में मैंने आप लोगों के लिए इंटरनेट वाला वर्जन इंट्रोड्यूस किया था। फिर करेंटली उस पर्टिकुलर चीज का स्टेटस क्या है, हर एक स्टेटस को, हर एक चीज को दो चीजों में डिवाइड करो, प्रो और कॉन्स में, कि इसके क्या-क्या बेनिफिट्स हैं, क्या-क्या इस चीज के नुकसान हैं, और इसके साथ-साथ आप अपने खुद के सजेशन भी एड ऑन करने की कोशिश करो। ऐसे क्या होता है, आपकी जो आंसर राइटिंग प्रैक्टिस होती है वो हो जाती है बेहतरीन और आपको और भी ज्यादा अच्छे मार्क्स मिलने लगते हैं। हम लोग आगे बढ़ते हैं अगले प्रिंसिपल की तरफ, that is learn to make notes. Note making एक बहुत ही ब्यूटीफुल आर्ट है, हर किसी के बस की भी नहीं है, और नोट मेकिंग आप लोग अलग-अलग तरीकों से कर सकते हो। यहाँ पे मैंने आपके लिए तीन तरीके डिवाइन किए हैं। इस वाले तरीके पे बैठो, देखो जैसे आप लोग नॉर्मली नोट मेकिंग करते हो, line by line, line by line लिखते चले जाते हो। अब हर किसी व्यक्ति का अलग-अलग नोट मेकिंग का स्टाइल होता है। कोई भी नोट मेकिंग का तरीका बेहतर या कोई भी नोट मेकिंग का तरीका किसी किसी कमजोर नहीं है। तो जो ये वाला नोट मेकिंग का तरीका है ये भी अच्छा है अगर आपको इससे कंफर्ट दिखाई देता है, बट पूरी बुक नहीं छापनी है, छापना सिर्फ उतना है जितना आपके लिए एग्जाम रिलेवेंट है। कुछ लोग इस तरीके से कीवर्ड्स का इस्तेमाल करते हैं, this is what, this is the keyword version. Important important keywords हैं, उनको लिखते चले गए और फिर उनको ज्वाइन करते चले गए। ऐसे क्या होता है, आपका माइंड की रिटेंशन पावर बढ़ जाती है। Last but not the least, यहां पर एक तरीका होता है माइंड मैपिंग का, कि अपने ब्रेन में माइंड मैप बनाओ, जैसे आप लोग बनाते हो ना, लिंकेज क्रिएट करते हो, या सिमिलर मैनर आप लोग ऐसे माइंड मैप्स बना सकते हो कि यहाँ पे लिखा इशू और उस इशू के रीजंस, उनके प्रोज, उनके कॉन्स, माइंड मैप की तरह आप लोग फैलाते चले गए। तो ऐसे नोट मेकिंग के तरीका है। Last but not the least, last principle आप लोगों के लिए, read, revise, execute. Guys, practice makes a man perfect. You all know this, practice makes a man perfect. And after long time of practicing, Work becomes natural, work become skillful and work become swift and steady. लगातार प्रैक्टिस करते चले जाओगे तो चीजें और भी ज्यादा आसान और भी ज्यादा बेहतरीन हो जाएंगी। तो गाइज ये हैं पांच प्रिंसिपल आप लोगों के। क्या क्या है पांच प्रिंसिपल? पहले आपको अपने रिसोर्सेज को करना है लिमिट, फिर आपने अपने टाइम को लिमिट करना है, फोकस करना है इशू के ऊपर, note making exercise daily basis पे करनी है, इसके साथ साथ रीड, रिवाइज एंड एग्जीक्यूट, इन चीजों का इस्तेमाल करोगे, नोट मेकिंग एक्सरसाइज गारंटी से आपकी आसान हो जाएगी और करंट अफेयर में आप हो जाओगे एक्सपर्ट। ये था आपके लिए एक इंपॉर्टेंट लेसन। इसके साथ साथ डू नॉट फॉरगेट, आप लोग मुझे Unacademy के प्लस मॉडल पे भी ज्वाइन कर सकते हो, जहां पर ये सारे काम मैं आप लोगों के लिए कर बनाता हूं और भी ज्यादा आसान। So love and peace from my side. Thank you for having me here guys and have a great day ahead. Bye bye, take care.